हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? मेरा नाम हिमांशु गुप्ता है और PhysicsWallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस सेशन में हम लोग ray optics और ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट का रिवीजन करेंगे with the help of mind maps. हम बहुत ही शॉर्ट में जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं उन सभी को आज के लेक्चर में कवर करने की और उनको रिवाइज करने की कोशिश करेंगे। तो ध्यान दीजिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। हर साल दो क्वेश्चन तो इस क्वेश्चन चैप्टर से जरूर आते ही आते हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं यार, ठीक है। आज के लेक्चर में हम क्या-क्या बातें करेंगे, तो आज के लेक्चर में हम बात करेंगे रिफ्लेक्शन बाय प्लेन मिरर के बारे में, रिफ्लेक्शन फ्रॉम स्फेरिकल मिरर के बारे में बात करेंगे, रिफ्रैक्शन के बारे में बात करेंगे, स्फेरिकल सरफेसेस से, लेंसेज से रिफ्रैक्शन कैसा होता है, प्रिज्म से रिफ्रैक्शन कैसा होता है, इसके बारे में जानेंगे, और फिर हम बात करेंगे ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में, ठीक है। चलिए भाई, सबसे पहले प्लेन मिरर से रिफ्लेक्शन को देख लेते हैं फटाफट से। तो प्लेन मिरर से रिफ्लेक्शन, सबसे पहले लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होता है? Angle of incidence angle of reflection के बराबर होता है, और इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और ये नॉर्मल जो है, ये तीनों कोप्लेनर होते हैं, मतलब एक ही प्लेन में लाई करेंगे। ऐसा नहीं होगा कि इंसिडेंट रे इधर है तो रिफ्लेक्टेड रे इधर निकल आएगी। Both, all three of them will be coplanar. Angle of incidence angle of reflection के बराबर है। And this is the deviation angle. ये जो ई है ना, इसको ई बोल दे दूंगा या फिर इसको हम कभी-कभी डेल से भी रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो कभी-कभी, अब यहां पे इसको कैसे चेंज करें, हम्म, चलो, तो ई की जगह कभी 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 डेल भी आ जाता है, तो हो सकता है आपको कहीं यहां पर डेल दिखाई दे जाए। तो del is equals to this pi minus two I, ठीक है। चलो, तो ये एंगल ऑफ डिविएशन है। वापस इसको फिर से डब्बे में बंद कर देते हैं, चेंज हो जा। चलिए भाई, ठीक है। तो सबसे पहले लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, इसके बाद जरा देखिएगा, अगर दो दो मिरर्स हैं जो कि किसी एंगल पर हैं, ठीक है, तो टोटल नंबर ऑफ इमेजेस कितनी बनती हैं? टोटल नंबर ऑफ इमेजेस जो बनती हैं, आप 360 डिग्री का इसके बीच वाले एंगल से डिवाइड दीजिए। अगर ये एंगल ऑड है तो आपका वही सिंपल वही रहने दीजिएगा, और अगर ये एंगल आपका इवन है तो आप क्या करिएगा, इसमें से एक माइनस कर दीजिएगा, ठीक है। और ध्यान दीजिएगा, अगर ये फ्रैक्शन में आ रहा है तो उसका इंटीजर फॉर्म बना दीजिएगा। चलो भाई, ठीक है। अगला रिफ्लेक्शन फ्रॉम प्लेन मिरर। अब यहां पर देखिएगा वेलोसिटी ऑफ इमेज, अगर ऑब्जेक्ट के साथ में ऑब्जेक्ट और मिरर मूव कर रहे होते हैं तो इमेज किस तरीके से मूव करेगी। तो इमेज का मोशन जरा देखिएगा, अगर मिरर इधर आ रहा है, ऑब्जेक्ट इधर जा रहा है, तो मिरर की इमेज की वेलोसिटी क्या हो जाएगी, ux plus two times of velocity of mirror, ठीक है। मतलब नॉर्मल के अलोंग वाली वेलोसिटीज में क्या होता है, ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी रिवर्ट हो जाती है और इमेज की जो वेलो, मिरर की जो वेलोसिटी है वो सेम डबल होकर के ऐड होती है इन सेम डायरेक्शन, ठीक है। तो ux plus two v x, नॉर्मल के, कॉमन नॉर्मल के परपेंडिकुलर डायरेक्शन, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में क्या है, अगर ऑब्जेक्ट यूवाई से मूव कर रहा है तो इमेज भी यूवाई से मूव करेगी। मिरर के मूव करने का इमेज की वेलोसिटी पर कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो जरा देखो वीवाई से इंडिपेंडेंट आया, ठीक है। तीसरी चीज इसके बाद आती है field of vision. Field of vision क्या है, वो रीजन होता है जहां पर आप किसी भी ऑब्जेक्ट की इमेज को देख सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप यहां पर खड़े हुए हैं, this these are your eyes, तो बेसिकली क्या करना है आपको, आपको यहां से दो रेज इस तरीके से डालनी है जो मिरर के एंड पर टकराए, मिरर के एंड पर टकराए। अगर मिरर के एंड पर टकरा रहा है और इन दोनों रेज के बीच वाला जितना भी ये रीजन है, ये सभी के सभी रीजन क्या होता है, this region, uh, falls under field of vision. तो इस रीजन में कोई भी ऑब्जेक्ट रखा होगा, अगर इस रीजन में मैंने यहां पर कोई भी ऑब्जेक्ट रख दिया तो इसकी इमेज आपको दिखाई देगी, ठीक है, इन पीछे। और अगर आप यहां से फील्ड ऑफ विजन से कहीं बाहर हैं तो अब आपको इमेज नहीं, ऑब्जेक्ट कहीं यहां रखा है, ओ डैश रखा है, तो आपको ये ऑब्जेक्ट की इमेज दिखाई नहीं देगी। इसका मतलब ये नहीं कि इमेज नहीं बन रही है, इमेज अभी भी बन रही है। हर उस, ये मिरर हर उस ऑब्जेक्ट की इमेज बनाएगा जो कि इससे ऊपर की ओर रखा है, ठीक है। आपको दिखे या नहीं दिखे वो एक अलग बात है, ठीक है। तो ये फील्ड ऑफ विजन में था तो आपको दिखेगा, ये ऑब्जेक्ट फील्ड ऑफ विजन में नहीं है तो इस पर्सन को नहीं दिखाई देगा। इसके बाद बात करते हैं, अगर मैंने रेज को रोटेट करना शुरू किया, लेट अस से अगर मैंने इंसिडेंट रे को थीटा आई से रोटेट किया इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन, तो रिफ्लेक्टेड रे जो होगी वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में equal and opposite angle rotate होगी। तो मतलब मान के चलो 10 डिग्री इसको क्लॉकवाइज रोटेट किया तो वो 10 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज रोटेट होगी, ठीक है। जबकि अगर मैं मिरर को रोटेट करता हूं तो सेम डायरेक्शन में डबल होके ऐड होगा, जैसे यहां पर हो रहा था सेम वही लॉजिक यहां पर भी है। अगर मैंने मिरर को 10 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज रोटेट किया तो इमेज भी 20 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज होकर रोटेट होगी, ठीक है। तो इमेज का रोटेशन डबल होता है, तो this is 2 times of theta of mirror, ठीक है। ये सारी बातें थी हमारी किसकी, प्लेन मिरर को लेकर के। अब हम बात करते हैं स्फेरिकल मिरर के बारे में। तो स्फेरिकल मिरर में हम क्या-क्या बातें करने वाले हैं। सबसे पहला और सबसे जरूरी चीज है मिरर फॉर्मूला। मिरर फॉर्मूला लगाने से पहले हम बात करेंगे साइन कन्वेंशन के बारे में। साइन कन्वेंशन क्या कहता है, इंसिडेंट रे की डायरेक्शन में हम कैसी चीजें मानते हैं। इंसिडेंट रे के अलोंग अगर कोई भी चीज होती है तो उसको हम पॉजिटिव मानते हैं, इंसिडेंट रे के ऑपोजिट होती है तो उसको हम नेगेटिव मानते हैं, पोल को हम ओरिजिन मानते हैं। तो यहां पर ये जो पोल है, ये जो बीच वाला पॉइंट है, इसको हम क्या मानते हैं, ओरिजिन। ऊपर वाली डायरेक्शन पॉजिटिव, नीचे वाली डायरेक्शन नेगेटिव, ठीक है। अब आते हैं मिरर फॉर्मूला पे। मिरर फॉर्मूला क्या बोलता है, one upon U plus one upon V is equals to one upon F. This is one of the most important formulas.
One upon U plus one upon V is equals to one upon F. जरा ध्यान दीजिएगा, यहां पर u, v और f तीनों ही चीजें आपको साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग रखनी है। मतलब अगर ऑब्जेक्ट यहां रखा है तो u को आप नेगेटिव रखेंगे, अगर आपका इमेज पीछे बन रहा है तो v पॉजिटिव मिलेगा, इमेज नेगेटिव आ रहा है, v नेगेटिव आ रहा है मतलब इमेज आगे बन रही है। रियल इमेज के लिए v नेगेटिव होगा, वर्चुअल इमेज के लिए v पॉजिटिव होगा। ऑब्जेक्ट ऊपर है, इमेज भी ऊपर बन रही है तो h पॉजिटिव आएगा। Magnification which is equals to h dash height of image divided by height of object, ये होता है v minus v upon u, ठीक है। दिमाग ही नहीं मारना, सिंपल सी चीज, जो जितना दूर वो उतना बड़ा। अगर ऑब्जेक्ट मान के चलो 10 सेंटीमीटर पर है, इमेज मान के चलो 20 सेंटीमीटर पर बन रही है, ठीक है, और अगर इमेज 20 सेंटीमीटर पर बन रही है तो इमेज की साइज डबल हो जाएगी। इमेज का डिस्टेंस डबल तो साइज भी डबल। इधर बनेगा तो इरेक्ट बनेगा, सेम साइड में बनेगा तो इन्वर्टेड बनेगा, ठीक है। तो इसको भी लिख देता हूं मैं, ऑपोजिट साइड मींस इरेक्ट, और अगर सेम साइड में बना तो आपकी इमेज कैसी होगी, इन्वर्टेड होगी। तो आप सेम साइड और ऑपोजिट साइड देख करके इरेक्ट और इन्वर्टेड डिसाइड कर लेना, दूरी का रेशियो लेकर के आप क्या है मैग्निफिकेशन डिसाइड कर लेना कि डिस्टेंस डबल तो साइज भी डबल, आप डायरेक्टली इससे निकाल सकते हो, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, इन सभी जगह हमने क्या किया है, साइन कन्वेंशन रखा है। Focal length radius of curvature, इसका जो मिरर का फोकल लेंथ है ये रेडियस ऑफ कर्वेचर का आधा होता है, ठीक है। रेडियस ऑफ कर्वेचर का क्या होगा, आधा। कॉन्केव मिरर के लिए रेडियस ऑफ कर्वेचर नेगेटिव होगा, कॉन्वेक्स मिरर के लिए रेडियस ऑफ कर्वेचर पॉजिटिव होगा, ठीक है, फोकल लेंथ भी पॉजिटिव होगी। एक और जरूरी बात, ठीक है, वो बात यह है कि आपका ऑब्जेक्ट मिरर के आगे भी रखा हो सकता है, मिरर के पीछे भी रखा हो सकता है। सर मिरर के पीछे कैसे? ऐसे ऑब्जेक्ट को हम बोलते हैं वर्चुअल ऑब्जेक्ट। ये रेज जो है जब ऐसे आ रही हैं, ऑब्जेक्ट यहां रखा है तो रेज ऐसी जा रही हैं, लेकिन जब रेज कन्वर्जिंग रेज आती हैं तो मिरर के पीछे मिलती हैं, ठीक है। तो इंसिडेंट रेज जहां मिलती हैं उसको हम बोलते हैं ऑब्जेक्ट। वाकई में वहां रखा हो या ना रखा हो इससे कोई मैटर नहीं करता। ऑब्जेक्ट यहां रखा है तो इंसिडेंट रेज यहां से आ रही हैं। अगर ऑब्जेक्ट पीछे मान रहा हूं मतलब इंसिडेंट रेज इस तरीके से जा रही होंगी तो उसको हम बोलते हैं वर्चुअल ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो अब क्लास ट्वेल्थ में अब जब आप जेई की तैयारी कर रहे हो तो भाई साहब वर्चुअल ऑब्जेक्ट भी अलाउड हैं, टेंथ तक वर्चुअल ऑब्जेक्ट नहीं होते थे, ठीक है। चलो भाई दूसरी चीज लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन। लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन क्या बताता है? प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग वाला मैग्निफिकेशन।
ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन क्या बताता है? प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर वाला मैग्निफिकेशन, मतलब हाइट वाला magnification, that is transverse magnification. अगर मैं इसको लिटा दूं, अगर मैं कैंडल यहां पर होती हूं, कैंडल को लिटा देता, तो वो जो मैग्निफिकेशन आता that will be longitudinal magnification, और इसकी वैल्यू होती है minus V square upon U square. एक चीज नोटिस कीजिएगा, longitudinal magnification is always negative. क्यों होता है भाई? अगर मैं सामने मिरर रखा हुआ है, मैं मिरर की तरफ देख रहा हूं, तो इमेज हमेशा उल्टी डायरेक्शन में देखेगी, तो मैग्निफिकेशन चाहे कम हो ज्यादा हो, एक से कम हो एक से ज्यादा हो, उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन नेगेटिव होना ही होना है। ठीक है, चलो भाई, तो ये बात कर ली। इसके बाद हम रे डायग्राम के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट से जो कि कई बार काम आते हैं आपको, अगर क्वेश्चन आता है उसमें रे डायग्राम बनाने में, कई बार ऐसा भी होता है कि रे डायग्राम पहचानने में आ जाता है कौन सा रे डायग्राम सही है। तो सबसे पहली चीज, अगर कोई लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है तो वो फोकस से पास होती है फॉर कॉनकेव, कॉनकेव मिरर, और कॉन्वेक्स मिरर होता तो फोकस से निकलती हुई लगती। ठीक है, दूसरी चीज, फोकस से पास होने वाली लाइट, अगर कोई लाइट रे फोकस से जा रही है तो वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी, और कॉन, कॉन्वेक्स मिरर के लिए फोकस की तरफ टेंड होती तो पैरेलल हो जाती। ठीक है, तीसरी, रेडियस ऑफ कर्वेचर या सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होने वाली लाइट अपना पाथ रिट्रेस कर लेती है, बिल्कुल नॉर्मल इंसिडेंस होता है, यहां पर ये जो एंगल है ये 90 डिग्री होता और ये अपना पाथ रिट्रेस कर लेती। ठीक है, चौथी चीज, अगर कोई एंगल पोल पर आ रहा है तो पोल पर angle of incidence angle of reflection बराबर होते हैं, इक्वल एंगल बनाएंगे प्रिंसिपल एक्सिस से। ध्यान दीजिएगा, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन यहां पर भी वैलिड हैं, हर जगह angle of incidence angle of reflection के बराबर होता है, चाहे आप किसी भी पॉइंट पर देख लेंगे, लेकिन सिंस नॉर्मल ही घूमता जा रहा है तो एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन निकालना इतना आसान नहीं होता है। तो these are the four, four rules for making ray diagrams जो कि आपके काफी काम आएंगे। ठीक है, कुछ जरूरी बातें रिफ्लेक्शन को लेकर के। पहली चीज वेलोसिटी के बारे में बात कर लेते हैं। अगर ऑब्जेक्ट कुछ जा रहा है इस तरीके से, वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट, तो ध्यान दीजिएगा इमेज की वेलोसिटी क्या हो जाती है परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में इमेज की वेलोसिटी मैग्निफिकेशन टाइम्स हो जाती है। तो मैग्निफिकेशन क्या है, एम, ठीक है, M transverse into velocity perpendicular direction में। जबकि लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में transverse longitudinal magnification into velocity of object, तो इमेज की velocity will be longitudinal magnification into velocity of object, और इसकी वैल्यू मैंने यहां पर रख दी है। ठीक है, एक चीज, सिंस लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन हमेशा नेगेटिव होता है, तो अगर ऑब्जेक्ट आपका राइट साइड जाएगा तो इमेज हमेशा लेफ्ट साइड जाएगी, ऑब्जेक्ट लेफ्ट साइड जाएगा तो इमेज हमेशा राइट साइड जाएगी। इससे फर्क नहीं पड़ता कि इमेज वो रियल बन रही है, वर्चुअल बन रही है, कैसी भी बने। ठीक है, हमेशा ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करेंगी। दूसरी चीज, कॉन्वेक्स मिरर हमेशा रियल ऑब्जेक्ट की वर्चुअल इमेज बनाता है, रियल ऑब्जेक्ट की वर्चुअल इमेज। ठीक है, कॉन्केव मिरर वर्चुअल ऑब्जेक्ट की रियल इमेज बनाता है, हमेशा बनाएगा। ठीक है, तो रियल ऑब्जेक्ट की वर्चुअल और डिमिनिश्ड इमेज बनाता है। कॉन्वेक्स मिरर जब भी बनाएगा, कई बार ऐसा करता है क्वेश्चन में लैंग्वेज में आपको घुमाने की कोशिश करता है कि A mirror is forming a virtual diminished image, तो पहचान जाइएगा कि वो कॉन्वेक्स मिरर के बारे में बात कर रहा है कि वर्चुअल इमेज और डिमिनिश कॉन्वेक्स ही बनाता है। अगर कॉन्केव मिरर वर्चुअल इमेज बनाता है तो वो मैग्नीफाइड होती है, मैग्नीफाइड होती है, ठीक है, कॉन्केव मिरर। और यहां पर इरेक्ट होती है, always form diminished virtual image of real object and it is erect as well, ठीक है। तो मैं अगर लिखना चाहूं तो इसको इरेक्ट भी बोल सकता हूं, ठीक है, जबकि यहां पर, ठीक है, virtual image form by concave mirror is always magnified and this is also erect, ठीक है। तो इसका नेचर भी क्या है, इरेक्ट है, लेकिन ये मैग्नीफाइड है, कॉन्वेक्स मिरर डिमिनिश्ड बनाता है, तो ये डिस्टिंग्विशन हो, ठीक है। चलिए भाई, अब बात करते हैं रिफ्रैक्शन के बारे में। सबसे पहले प्लेन सरफेस से रिफ्रैक्शन देखते हैं। लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन, पहला लॉ क्या है, angle of, uh, incident ray, normal और रिफ्रैक्टेड रे तीनों की तीनों कैसी होती हैं, कोप्लेनर होती है, मतलब एक ही प्लेन में लाई करती हैं। दूसरा है Snell's law, mu one sine I is equals to mu two sine R, बस इतना सा। जिस रे, जिस मीडियम से, जिस मीडियम से लाइट आएगी उसका म्यू इंटू उसका साइन आई, जिस मीडियम में जा रही है उसका म्यू इंटू साइन आर, ठीक है। तो सेम मीडियम का मल्टीप्लाई करना है, mu one sine I, mu two sine R, जिस मीडियम का एंगल उसी मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लेते हैं। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या बताता है? Refractive index is basically the ratio of speed of light in vacuum to speed of light in that medium, and refractive index या absolute refractive index it is always greater than और equal to 1। Refractive index या कहें एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कभी भी 1 से छोटी नहीं होती है, mu is always greater than equal to 1, क्योंकि हर मीडियम में लाइट की स्पीड जो होती है वो कुछ कम ही होती है, ठीक है। तो म्यू की वैल्यू क्या है, म्यू इज बेसिकली, अ, मैं अगर लिखना चाहूं, ठीक है, तो मैं म्यू लिख देता हूं, mu is C divided by V, speed of light in vacuum divided by speed of light in that medium. This is the refractive index, ठीक है। देखो C upon mu one, C upon mu two, ये मैंने वही चीज लिखी है, V निकालना था तो क्या हो जाएगा C upon mu one, ठीक है। चलिए भाई, मीडियम चेंज करने पर लाइट की फ्रीक्वेंसी कभी भी चेंज नहीं होती है, फ्रीक्वेंसी सिर्फ और सिर्फ सोर्स का फंक्शन होती है, सोर्स पर डिपेंड करती है, और एक बार अगर लाइट निकल चुकी है तो फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती है। तो जो फ्रीक्वेंसी इस मीडियम में होगी वही फ्रीक्वेंसी इस मीडियम में होगी। सिंस स्पीड कम हो गई है तो दूसरे मीडियम में, डेंस मीडियम में जाने पर आपकी वेवलेंथ भी कम हो जाएगी। तो अब इसी फॉर्मूले को हमने किस तरीके से लिख दिया, अच्छा ये ई क्या है, ई सर वही डेविएशन है, this E is nothing but deviation, ठीक है। तो अगर मैं ई को डिविएशन यानी कि डेल से रिप्रेजेंट कर दूं, ठीक है, this is deviation del, del किसके बराबर है, आई माइनस आर के बराबर है, ठीक है, angle of incidence minus angle of refraction. अगर लाइट रे नॉर्मल से दूर जाती है, मतलब लाइट रे जब रेयर से डेंसर से रेयरर मीडियम में जाती है, तो इसी डिविएशन को आर माइनस आई भी लिख सकते हैं, सिर्फ मैग्नीट्यूड के बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज, स्पीड हमारी देखो दोनों ही जगह कम हो गई है। अब अगर मैं इसी चीज को यहां पर लिखना चाहूं तो sine i upon sine r is equals to mu two upon mu one, ठीक है, और जिस मीडियम में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा वहां स्पीड कम, तो क्या हो जाएगा V one upon V two. जहां स्पीड कम वहां वेवलेंथ भी कम, क्योंकि वी की वैल्यू क्या होती है आपका, वी की वैल्यू होती है लैम्डा बाई टी या lambda into frequency, frequency same, wavelength, uh, कम हो जाएगी अगर स्पीड कम होगी, ठीक है। दिस इज दी फॉर्मूला, या ये बोल रहे हैं एक्सटेंडेड स्नेल्स लॉ है। हालांकि इन पोर्शन की जरूरत सिर्फ तब पड़ती है जब आपसे वेवलेंथ के बारे में स्पेसिफिकली बात करे। जिस चीज के बारे में सबसे ज्यादा बात करेगा वो आपको यूज करवाएगा स्नेल्स लॉ डायरेक्टली। तो mu one sine i, mu two sine r, अगर आपको ये पता चल गया तो ये निकालना बहुत ही आसान है, सेम बात है, फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं किसी भी ट्रांसपेरेंट ग्लास स्लैब, ग्लास स्लैब से रिफ्रैक्शन या कोई भी मटेरियल के स्लैब से रिफ्रैक्शन कैसे होता है। इंसिडेंट रे और फाइनल रिफ्रैक्टेड रे हमेशा कैसी होती हैं, एक दूसरे के पैरेलल होती हैं। Incident ray and refracted ray are parallel to each other, लेकिन कुछ डिस्प्लेस्ड होती है, they are somewhat laterally displaced, इसको हम बोलते हैं लेटरल डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। कितना होता है, T sin I minus R divided by cos R, where T is the thickness, तो T का sin I minus R ये वाला डिस्टेंस, ठीक है, और इसको हमने निकाला है cos R से डिवाइड किया है, ठीक है। Incident and emergent ray are parallel. जब जब इनिशियल और फाइनल मीडियम सेम होगा, यानी कि ये वाला मीडियम और ये वाला मीडियम सेम होगा, हमेशा और हमेशा आपकी रेस कैसी हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगी। अगर इसी जगह मल्टीपल स्लैब्स होती हैं, जैसे बहुत सारी स्लैब्स हैं, तो अलग-अलग मीडियम में देखो एंगल अलग-अलग बनाएगा, लेकिन फिर से अगर फाइनल और इनिशियल बराबर है तो फिर से इनिशियल और फाइनल रेज आपस में क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगी। तो पैरेलल होने के लिए कंडीशन क्या है, मीडियम का सेम होना, ठीक है, मीडियम सेम तो रेस पैरेलल। इसके बाद बात करते हैं अपेरेंट डेप्थ की। अगर कोई भी ऑब्जेक्ट किसी डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में रेस जा रही हैं, मतलब अगर आप यहां से खड़े होकर के चीजों को ऑब्जर्व कर रहे हैं तो आपको डेप्थ कम दिखेगी। कितना दिखेगी, जो भी डी है। देखो भाई, अब आपको सिर्फ और सिर्फ रे डायग्राम दिमाग में रखना है, फॉर्मूला आप खुद से बना लोगे। कैसे, या तो डेंसर से रेयर जाएगी तो ऐसा डायग्राम बनेगा, नॉर्मल से दूर जाती हुई रेज दिखाई देंगी, या रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में लाइट रेज जाएँगी तो कैसा बनेगा, नॉर्मल की तरफ बेंड होंगी, ठीक है। तो बस तुमको एक काम करना है, या तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मल्टीप्लाई, या तो म्यू का मल्टीप्लाई करोगे या म्यू का डिवाइड करोगे, ठीक है। जब डिस्टेंस कम करनी है तो म्यू का डिवाइड कर देना, जब डिस्टेंस बढ़ानी है, कोई चीज नॉर्मल की तरफ बेंड हुई तो कहीं पीछे जाके मिलेगी, डिस्टेंस बढ़ानी है तो म्यू का मल्टीप्लाई कर देना, बस सीधी सीधी बात है, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करोगे यहां पर, डिवाइड करोगे यहां पर, डी बाई म्यू। और जो रिलेशन डी के बीच में है सेम वही रिलेशन वेलोसिटी के बीच में भी होता है, क्योंकि डिफरेंशिएट करोगे सेम रिजल्ट आएगा। तो अगर ये कहीं ऑब्जेक्ट मूव भी करना लग जाए, ठीक है, मान के चलो v1 से मूव करता तो v1 by mu इसकी स्पीड होती इमेज की, ठीक है। And these results are valid, चाहे ये वाला रिजल्ट हो, ठीक है, या फिर आपका मिरर फॉर्मूला हो, these results are valid only for paraxial rays. Paraxial मतलब केवल उन रेज के लिए which are very close to principal axis, हर किसी के लिए ये वैलिड नहीं है, ये वाला भी, ठीक है। तो ये हमारी इमेज का डिस्टेंस हो गया। अब अगर एक ग्लास स्लैब से बात करूं तो ग्लास स्लैब से जो इमेज प्रोड्यूस होती है दैट इज समवॉट डिस्प्लेस्ड। कितने डिस्प्लेसमेंट होते हैं इसमें, शिफ्ट कितने का होता है, T thickness of slab into one minus one by mu, where T is the thickness of slab. ये टी थिकनेस है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर म्यू है तो इंसिडेंट रे के अलोंग, जिस डायरेक्शन में इंसिडेंट रे जा रही है इस डायरेक्शन में ये कुछ शिफ्ट प्रोड्यूस हो जाता है, दिस इज द शिफ्ट, ठीक है। ऑब्जेक्ट और इमेज में कुछ शिफ्ट प्रोड्यूस हो जाता है, कितना, T one minus one by mu. ये तीनों ही रिजल्ट, ये वाला रिजल्ट, ये वाला रिजल्ट और ये वाला रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इन रिजल्ट्स को याद रखिएगा, ये तीनों ही रिजल्ट, चाहे मैं ये वाले रिजल्ट की बात करूं, ये वाला रिजल्ट काफी इंपॉर्टेंट, ये वाला रिजल्ट भी काफी इंपॉर्टेंट और ये रिजल्ट भी काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इन तीनों ही रिजल्ट को याद रखिएगा, इनसे कई बार न्यूमेरिकल्स आ चुके हैं, ठीक है। तो बहुत सिंपल सी चीज है, आपको क्या करना है, बस मल्टीप्लाई करना है या डिवाइड करना है, किसका, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का। लेकिन अगर यहां पर एयर नहीं होती तो किसका डिवाइड करते, फिर आप रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का डिवाइड करते म्यू का, which is equals to mu two upon mu one, ठीक है। मतलब जा, जाने वाले मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिवाइडेड बाई आने वाले मीडियम का रिफ्रैक्टिव, मतलब जिससे जा रही जा रही है और यहां पर है तो mu two upon mu one, ठीक है। इस तरीके से हम सॉल्व करते। चलो, this is known as relative refractive index, ठीक है। अब बात करते हैं कि किसी भी स्लैब से टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कब होता है। किसी भी डेंसर मीडियम से जब लाइट रे रेयरर मीडियम में जाती है तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन या टीआईआर सिर्फ तभी पॉसिबल है जब रेज डेंसर से रेयरर मीडियम में जाएँगी, पहली बात। दूसरी बात, अगर ये क्रिटिकल एंगल है तो क्रिटिकल एंगल में अभी भी रिफ्रैक्शन होता है, मतलब ये टीआईआर का पार्ट नहीं होता है। Critical angle is not a TIR, critical angle is not a total internal reflection. यहां पर तो रिफ्रैक्शन नॉर्मली हो रहा है भाई, रेज दूसरे मीडियम में जा चुकी हैं, तो साइन सी की वैल्यू क्या होगी, mu two sine C is equals to mu one sine ninety, तो sine C is equals to mu two mu one upon mu two, या सीधा सीधा sine C is equals to छोटा बाई बड़ा, ठीक है, छोटा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बाई बड़ा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो इसको ऐसा भी याद रख सकते हो, छोटा डिवाइडेड बाई बड़ा, दिस इज साइन सी, ठीक है। अब अगर मेरा angle of incidence critical angle से भी बड़ा हो जाता है तब टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है, सारी की सारी लाइट रे वापस आ जाती है, ठीक है, उस केस में टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कहते हैं। चलिए भाई अगली बात, हम्म, अब बात करते हैं refraction from spherical surface. Spherical surface से रिफ्रैक्शन किस तरीके से होते हैं। सबसे पहले स्फेरिकल सरफेस का फॉर्मूला ध्यान दीजिएगा क्या है, minus mu one upon U plus mu two upon V is equals to mu two minus mu one upon R. हो सकता है आपने ऐसा पढ़ा हो mu two upon V minus mu one upon U, एक ही बात है, कोई फर्क नहीं पड़ता। ध्यान दीजिएगा म्यू वन उसका लूँगा जिस मीडियम से जा रहा है, फर्क नहीं पड़ता ऑब्जेक्ट यहां रखा है या यहां रखा है। अगर लाइट रे इस मीडियम से जा रही है, हो सकता है कई बार लाइट रे ऐसी हो कि कन्वर्जिंग रेज इधर मिलता हुआ ऑब्जेक्ट दिखा रहा हो, हो सकता है कई बार ऑब्जेक्ट इधर दिखा रहा हो। अगर ऑब्जेक्ट इधर दिखाता है तो भी म्यू वन यही रखिएगा, ऐसा मत कर दीजिएगा कि यहां का म्यू टू रख दूँगा, नहीं। <coughs> Mu one is the refractive index of the medium from where light are coming. Mu one is the refractive index of the medium from where light are coming. Mu two is the refractive index of the medium into which light are going. ठीक है, लाइट जिस मीडियम में जा रही है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू, लाइट जिस मीडियम से आ रही है उसका refractive index mu one, irrespective of the object and images location. फर्क नहीं पड़ता ऑब्जेक्ट कहां है इमेज कहां है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, तो ये यू, वी और आर ये क्या है, हमेशा साइन कन्वेंशन के साथ रखिएगा। अगर ऑब्जेक्ट लेफ्ट में, इसको आप ओरिजिन मानिएगा, इसको ओरिजिन मानिएगा, तो लेफ्ट में इंसिडेंट रे के अलोंग डायरेक्शन पॉजिटिव, तो ऑब्जेक्ट लेफ्ट में रखा है तो नेगेटिव, इमेज राइट में है तो पॉजिटिव। अगर यहां रेडियस ऑफ कर्वेचर राइट में आ रहा है सेंटर तो पॉजिटिव लीजिएगा, अगर इस टाइप का कर्वेचर होता तो नेगेटिव लीजिएगा। ठीक है, mu one refractive index of incident ray medium, Mu two refractive index of refracted ray medium, ठीक है, ये याद रखिएगा, नहीं तो ये बहुत ज्यादा बच्चे कंफ्यूजन होता है इसमें, ठीक है। चलिए भाई, दूसरी चीज अब बात करते हैं थिन लेंस के बारे में, ठीक है। एक चीज मैग्निफिकेशन, मैग्निफिकेशन क्या होता है, v अपॉन म्यू टू इस मीडियम में गया डिवाइडेड बाई इसी मीडियम का refractive index, divided by u upon mu one जिस मीडियम से आया डिवाइड बाई इसी का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। यहां पर भी साइन कन्वेंशन को फॉलो कीजिएगा। इस बार अगर दोनों ऑपोजिट साइड में है तो इन्वर्टेड, सेम साइड में अगर इमेजेस बनती हैं तो इरेक्ट होता है, ठीक है। अब बात करते हैं थिन लेंस के लिए, तो one upon V minus one upon U is equals to one upon F, या इसको कई बार बोलता हूं minus one upon U plus one upon V is equals to one upon F, एक ही बात है। बस एक चीज याद रखिएगा, यू, वी और एफ तीनों की तीनों साइन कन्वेंशन के साथ लीजिएगा। यहां पर फोकल लेंथ क्या है, one upon F is equals to mu two upon mu one, mu two इस वाले मीडियम का refractive index, mu one surrounding का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स माइनस वन, ठीक है, कई बार इसको रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी बोल देते हैं, into one upon R one पहले वाले फेस का refractive index minus one upon R two, यहां आर वन और are to भी साइन कन्वेंशन के साथ आपको लेने हैं। तो अगर रेज यदि ऐसी आ रही है तो देखो यहां पर आर वन कुछ इधर बनता है, सेंटर इधर, तो पॉजिटिव लीजिएगा। यहां पर are to कुछ इधर है, ऐसा है, तो इसका सेंटर इधर, तो नेगेटिव लीजिएगा। नेगेटिव में नेगेटिव रखते तो कॉन्वेक्स लेंस के लिए यहां पर क्या हो जाता, प्लस हो जाता। तो आर वन एंड are to भी साइन कन्वेंशन के साथ रखिएगा। Mu two upon mu one, इसी को हम बोलते हैं पावर ऑफ अ लेंस, इसी को हम क्या बोलते हैं, पावर ऑफ अ लेंस। ये किसी भी लेंस की क्या है, पावर, ठीक है। अगर आपने सारी एसआई यूनिट में रखी है, सीजीएस में रखोगे तो हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। चलिए भाई, तो ये है हमारे क्या, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स या लेंस फॉर्मूला, इसी को हम बोलते हैं लेंस मेकर्स फॉर्मूला, ठीक है। One upon V minus one upon U is equals to one upon F, where one upon F is equals to mu two upon mu one minus one. एक और चीज नोटिस करने वाली है, किसी भी लेंस की पावर और फोकल लेंथ सराउंडिंग मीडियम पर भी डिपेंड करती है। मतलब क्या, अगर मैंने सराउंडिंग मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज कर दिया, अगर मैंने इस लेंस को हवा की जगह पानी में डाल दिया, तो इस लेंस की पावर और फोकल लेंथ बदल जाएगी, सेम लेंस की पावर और फोकल लेंथ बदल जाएगी, जबकि मिरर के साथ ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो focal length and power are mirror medium dependent, medium में चेंज करने पर पावर में और फोकल लेंथ में चेंज आएगा उसी लेंस का। अगर आपने दोनों का ही मीडियम म्यू और म्यू सेम रख दिया तो पावर क्या हो जाएगी, पावर जीरो हो जाएगी, focal length will become infinite. क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि म्यू और म्यू वन माइनस वन जीरो हो जाएगा, पावर जीरो, फोकल लेंथ इनफाइनाइट। तो सेम मीडियम में किसी लेंस को डालने पर, जो लेंस का मीडियम है उसी मीडियम में डालने पर, अरे लेंस बचा कहां, वो तो फिर वही उसी में घुल मिल जाएगा ना, ठीक है। तो वो चीज हो गई। कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज, अगर दो लेंसेज को एडजेसेंट रख दूं, बगल बगल में रख दूं, तो लेंसेज की पावर डायरेक्टली ऐड हो जाती है।
कॉन्वेक्स लेंस या कन्वर्जिंग लेंस की पावर हम पॉजिटिव मानते हैं और डाइवर्जिंग लेंस की पावर हम नेगेटिव मानते हैं, ठीक है। कॉन्वेक्स लेंस जनरली पॉजिटिव होते हैं, कॉन्वेक्स लेंस में उस सेंस में बोल रहा हूं कि कन्वर्जिंग लेंस है, ठीक है। डाइवर्जिंग लेंस की पावर नेगेटिव होती है, ठीक है। चलिए भाई, power one upon F plus one upon F two. बात करते हैं प्रिज्म के बारे में। प्रिज्म क्या है? प्रिज्म बेसिकली किसी भी लाइट को डिविएट करता है और अलग-अलग कलर्स को अलग करने का काम करता है। एक व्हाइट लाइट को अलग सेवन डिफरेंट कलर्स में अलग-अलग कर देता है। तो प्रिज्म से डिविएशन क्या होता है? तो deviation is given by I plus E minus A, angle of incidence, angle of emergence minus prism angle. इसको हम बोलते हैं प्रिज्म एंगल, ठीक है। दिस इज प्रिज्म एंगल, ठीक है। और ये प्रिज्म एंगल किसके बराबर होता है? R one plus R two internal angle के बराबर होता है। जब कभी आपको किसी बड़े प्रिज्म से रिफ्रैक्शन कराएगा, ठीक है, तो ये फॉर्मूला याद रखिएगा। साथ में हो सकता है आपको इंडिविजुअल पॉइंट्स पर स्नेल्स लॉ लगाना पड़े, हो सकता है यहां स्नेल्स लॉ लगाना पड़े, हो सकता है यहां स्नेल्स लॉ लगाना पड़े। बात करते हैं मिनिमम डिविएशन की। मिनिमम डिविएशन तब आता है जब एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ इमरजेंस बराबर हो जाएं। इस केस में R1 और R2 भी बराबर हो जाते हैं, जो कि A by two के बराबर होंगे, ठीक है। This is the minimum deviation. और मिनिमम डिविएशन वाली कंडीशन में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैसे होता है? Mu is equals to sine of del min plus A by two upon sine A by two, ठीक है। ये है, this is the formula of refractive index, ठीक है। फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल नहीं है। आप अगर कभी ऐसा आता है तो आप निकाल भी सकते हैं, ठीक है। थिन प्रिज्म के बारे में बात करते हैं। थिन प्रिज्म के हम उन प्रिज्म को थिन प्रिज्म बोलते हैं जिनका प्रिज्म एंगल लगभग लगभग सात आठ डिग्री से छोटा होता है, ठीक है। ऐसे केसेस में हम अप्रोक्सीमेशन मेथड यूज करते हैं और डिविएशन हम जो निकालते हैं for near normal incidences of light, deviation is given by mu minus one into A, ठीक है। Refractive index mu minus one into A. अब अलग-अलग कलर की लाइट रेज के लिए म्यू अलग-अलग होता है। It is given by Cauchy's formula where mu is equals to A plus B by lambda square. तो वेवलेंथ बढ़ाऊंगा तो म्यू क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। विबग्योर पैटर्न में रेड लाइट की वेवलेंथ सबसे ज्यादा होती है, सिंस रेड लाइट की वेवलेंथ सबसे ज्यादा तो म्यू सबसे कम, म्यू सबसे कम तो डिविएशन भी सबसे कम, इसीलिए रेड लाइट सबसे कम डिविएट करती है, जबकि वॉयलेट लाइट सबसे ज्यादा डिविएट करती है। तो लैम्डा we, मुझे पता है लैम्डा रेड ज्यादा होता है लैम्डा we से, तो इसीलिए लैम्डा वॉयलेट लाइट का डिविएशन भी ज्यादा होता है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा डिविएट कौन करती है? वॉयलेट लाइट। सबसे कम डिविएट कौन करती है? Red light. This is given by Cauchy's formula, A plus B by lambda. A और बी कुछ कॉन्स्टेंट्स हैं, ठीक है। नोटिस कीजिएगा इसी वजह से इन दोनों के बीच में कुछ एंगल आता है और इस एंगल को हम बोलते हैं एंगल ऑफ डिस्पर्शन, ठीक है। अब ये किसके बराबर है? तो भाई ये दोनों के डिविएशन को माइनस किया तो mu V minus mu R, दोनों लाइट्स के लिए जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, क्योंकि सेम मीडियम ग्लास है तो ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रेड के लिए अलग होगा, वायलेट के लिए अलग होगा, बहुत माइनर डिफरेंस होता है, इनटू एंगल ऑफ प्रिज्म, ठीक है। तो इनटू ए।
अब डिस्पर्सिव पावर, डिस्पर्सिव पावर क्या बताती है? Per unit per unit per unit deflection या पर यूनिट आपका जो बोलते हैं कि डिविएशन, पर यूनिट डिविएशन आप कितना डिस्पर्शन क्रिएट कर रहे हैं, तो डिस्पर्शन अपॉन डिविएशन ये है यूनिट। म्यू वाई क्या है? येलो लाइट का refractive index, average basically yellow light के लिए refractive index for yellow light, ठीक है, this is the dispersive power, ठीक है। चलिए भाई, अब इसके बाद आते हैं optical instruments पर। optical instruments बेसिकली हमें मेजरली चार टाइप के optical instruments पढ़ने हैं। पहला है सिंपल माइक्रोस्कोप, जिसको हम कभी-कभी मैग्नीफाइंग ग्लास भी बोलते हैं, मैग्नीफाइंग ग्लास, ठीक है। दूसरा है आपका कंपाउंड माइक्रोस्कोप और तीसरा है टेरेस्ट, टेलीस्कोप, जिसमें दो टाइप्स हैं, terrestrial telescope and astronomical telescope. Simple microscope basically कोई भी चीज अगर आपको बड़ी देखनी है उसका एक्चुअल साइज मैटर नहीं करता है, आपके रेटिना पर, आपके आईज के रेटिना पर जो अपेरेंट साइज होता है वो मैटर करता है, और उस अपेरेंट साइज को हम एंगुलर मैग्निफिकेशन से नापते हैं, ठीक है। तो एंगुलर मैग्निफिकेशन क्रिएट करता है आपका हर माइक्रोस्कोप, चाहे वो सिंपल हो, चाहे कंपाउंड हो, चाहे टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप हो, ठीक है, कोई भी टेलीस्कोप हो या कोई भी माइक्रोस्कोप हो, सभी का ऑब्जेक्टिव होता है कि आपके आईज के रेटिना पर ज्यादा से ज्यादा इंप्रेशंस देना, ठीक है, आपको बड़ा करके दिखाना, ठीक है। तो एक्चुअल इमेज का साइज उतना बड़ा हो उससे मैटर नहीं करता, वो बस बेसिकली एंगुलर मैग्निफिकेशन करना चाहते हैं। सिंपल माइक्रोस्कोप में ये वाली condition, this is the magnification where it is equal to D, where D is the distance of least distance of distinct vision, ठीक है, 25 सेंटीमीटर होता है हेल्दी आई के लिए, और एफ क्या है आपका फोकल लेंथ है उस लेंस का, उस लेंस का, ये एक लेंस अगर आपने इस तरीके से लिया तो इसका अगर फोकल लेंथ एफ है, ठीक है, तो D by M F is the magnify magnification produced by simple microscope under least strain condition. मतलब आपकी इमेज कहां हो रही होगी, image will be formed at infinity. आपने ऑब्जेक्ट रखा होगा यहां पर और इमेज आपकी इंफिनिटी पर बन रही होगी, लाइट रेस कुछ इस तरीके से आ रही होंगी। यहां से जो ऑब्जेक्ट रखा है आपने इसकी लाइट रेस ऐसी जा रही होंगी, ठीक है, और ये आपकी इमेज कहां बन रही होगी, इंफिनिटी पर बन रही होगी। इस वाले केस में जब आपका आईज मैक्सिमम स्ट्रेन पर होंगी, मैक्सिमम स्ट्रेन पर कब होंगी, जब आपकी जो फाइनल इमेज है वो डी पर बन रही होगी, least distance of distinct vision पर बन रही होगी। तो अब मैग्निफिकेशन क्या है, one plus D by F. पहला क्या था, डी बाई एफ, यहां पर एक और बढ़ गया। This is the maximum magnification produced by a simple microscope. इससे ज्यादा मैग्निफिकेशन आप ऑब्टेन नहीं कर पाएंगे, करोगे तो आपको इमेज ही नहीं दिखेगी, ठीक है। चलो भाई, दूसरा है कंपाउंड माइक्रोस्कोप, और इन सभी केसेस में आपको ये फॉर्मुलेज याद रखने हैं, ठीक है। फॉर्मुले याद रख लोगे तो आपका काम इसी में बन जाएगा।
तो पहला डी बाई एफ, दूसरा one plus D by F. यहां पर v upon U into D upon focal length of eye piece, ठीक है। आई पीस क्या होता है? जो आपका आईज के पास में जो लेंस होता है। बेसिकली यहां पर अब दो लेंसेज हैं, पहला लेंस ये रखा है, इसको हम ऑब्जेक्टिव बोलते हैं। दूसरा लेंस जो कि बड़ा है, इसको हम बोलते हैं आई पीस, ठीक है। तो आई पीस का फोकल लेंथ लेना है, वेयर we और U, V is the distance of, अगर मैंने ऑब्जेक्ट यहां रखा हुआ है, ठीक है, तो this is U, this is U, and इसकी इमेज अगर कहीं यहां बन रही है तो दिस इज वी। तो v upon U into focal D, least distance of distinct vision. Basically क्या कर रहे हैं, पहले वाले लेंस ने, पहले वाले लेंस ने ऑब्जेक्ट को मैग्नीफाई कर दिया, तो v upon U magnification produce किया, सिंपल लेंस है, ठीक है। दूसरे वाले लेंस ने, ये आपका सिंपल माइक्रोस्कोप है, तो इसने क्या मैग्नीफिकेशन प्रोड्यूस किया, d अपॉन एफ, और इसका एफ क्या है, एफ ई, ठीक है। दूसरे वाली कंडीशन में यहां पर क्या है, this is least strain, least strain मतलब फाइनल इमेज कहां बन रही है आपकी, इंफिनिटी पर बन रही है। तो अगर मैं इसका रे डायग्राम आपको दिखाऊंगा तो इसका रे डायग्राम कुछ ऐसा बनेगा, आपकी इमेज कुछ यहां पर है, फाइनल इमेज आपकी इंफिनिटी पर बन रही है, ठीक है। और यहां से अगर मैं इस पे डा-, डालूंगा तो फाइनल इमेज कहां बन रही है हमारी, इंफिनिटी पर बन रही है, ठीक है। यहां वाले केस में इसमें क्या है, फाइनल इमेज कहां बनती है, final image least distance of distinct vision पर बनती है, डी पर। तो v अपॉन यू सेम वही चीज, one plus D by F E, इसका मल्टीप्लाई कर दिया है, ठीक है, इसका मल्टीप्लाई कर दिया है। इसके बाद आता है आपका टेलीस्कोप। टेलीस्कोप में टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप के बारे में बिल्कुल मत परेशान होना, केवल और केवल एस्ट्रोनॉमिकल पढ़ लो। टेरेस्ट्रियल में सिर्फ एक लेंस बढ़ जाता है बीच में, ठीक है, और कुछ नहीं होता, सारे फॉर्मूले सेम रहते हैं। बस टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप क्या करता है, आपको इमेजेस को सीधा करके दिखाता है। जैसे कोई बिल्डिंग देख रहे हो तो बिल्डिंग आप अगर एस्ट्रोनॉमिकल से देखोगे तो बिल्डिंग उल्टी दिखाई देगी, जबकि टेरेस्ट्रियल उसको सीधा कर देगा, तो इसलिए बीच में एक लेंस और लगा देते हैं, ठीक है। पहला मैग्निफिकेशन ऑब्जेक्टिव अपॉन आईपीस और माइनस में, माइनस क्या बता रहा है, इमेजेस इन्वर्टेड, ठीक है। तो नॉर्मल कंडीशन मतलब इंफिनिटी पर इमेज बन रही है, तो focal length of objective divided by focal length of eyepiece. दूसरा magnification focal length of objective upon eyepiece into one plus F E by D, ठीक है, ये होता है दूसरा मैक्सिमम मैग्निफिक-, मैक्सिमम स्ट्रेन या मैक्सिमम मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला, ठीक है। बस इतनी सी कहानी है आपकी optical instruments की। अब इन्हीं कहानी पर आपके क्वेश्चंस बनते हैं। कई बार हो सकता है कि आपको टेलीस्कोप या माइक्रोस्कोप नाम यूज कर दे, लेकिन वो क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल लेंसेज से रिफ्रैक्शन का हो, तो इस बारे में थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा। और सिर्फ ये फॉर्मुलेज डायरेक्ट आपसे पूछे जाते हैं, इन्हीं पर डायरेक्ट क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। तो all the best, thank you.